Hey guys welcome to Tutu's vlog और देख लीजिए यहाँ पे हम लोग कर रहे हैं मशरूम उगाने की तैयारी। तो सबसे पहले हमने लिया है ये प्लास्टिक बैग जिसका हम लोगों ने स्टरलाइजेशन किया है एथेनॉल या फिर आप कुछ भी यूज़ कर कर सकते हैं जिससे भी स्टरलाइज किया जाता हो। फिर हमने डाला है भूसा, आप कोई किसी भी टाइप का भूसा यूज़ कर सकते हैं, आप पुरानी पराली भी यूज़ कर सकते हैं। सारी डिटेल्स स्क्रीन पे लिख के आ रही होंगी क्योंकि एक एक करके बताना ऐसे वीडियो में बहुत ही मुश्किल हो जाता है। और फिर इसमें हम लोग वाटर को रिमूव कर रहे हैं और इसमें 55 परसेंट का मॉइस्चर होना चाहिए, उससे ज़्यादा होगा तो आपका मशरूम बन नहीं पाएगा अच्छे से, में भी बहुत सारी प्रॉब्लम आ जाए उसको बनने के लिए। हम और मेरे क्लासमेट सभी लोग मिल के टीचर्स एक्सेट्रा सबने मिल के पानी को रिमूव किया है। और ये देखिए, ये मैं हूँ बीटेक स्वीपर <laughs> और मैं यहाँ पे पानी को रिमूव कर रही हूँ ताकि लोगों के पैरों के नीचे ना जाए, इसमें केमिकल पड़े हुए थे, इसलिए ये पैरों के नीचे केमिकल वेमिकल ना जाए, इसलिए पानी रिमूव करना बहुत ही ज़रूरी था। वैसे आपका पैर भी स्टरलाइज हो जाता अगर ये पानी आपके पैरों के नीचे जाता। वो देखिए, वो मेरे एचओडी रहे और ये संजय सर रहे। और ये मैं वाइपर लेके फिर खड़ी हूँ, पता नहीं क्यों मुझे इतनी साफ़ सफाई करने में मज़ा आ रहा था। और ये देखिए निशा को देखिए, निशा अगर ये तुम वीडियो देख रही हो तो देखो इसमें तुम भी बहुत सारा काम कर रही हो। और इस वीडियो में सबूत है किन किन बच्चों ने काम किया था, तो मशरूम बैग्स सारे उन्हीं बच्चों को मिलेंगे जिन बच्चों ने काम किया था, बाकी सब लोग को फ्री फंड में कोई मशरूम का बैग नहीं मिलेगा। और अर्पित मोटे, ये देखो तुम भी वाइप कर रहे हो, ये है स्वीपर अर्पित लाला, देख लीजिए कितने अच्छे से, इतने अच्छे से तो मैं नहीं कर रही थी जितने अच्छे से अर्पित कर रहा है। और हम लोग कौन सा मशरूम उबार उगा रहे हैं गाइस, बोलने में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, छाले में, ओठ में नहीं, सॉरी टंग में मेरे। तो मैं बता रही थी कि हम लोग ऑयस्टर मशरूम का कल्टीवेशन कर रहे हैं। आप बहुत सारे मशरूम के टाइप्स होते हैं, आप जो भी अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, उनकी टेक्निक्स भी अलग अलग होती हैं। और ये मैम है, इन्हें मशरूम लेडी भी कहा जाता है, जो कि हमें मशरूम उगाना बता रही हैं। इस इस भूसे में फिर हम लोग डालेंगे स्पॉन, जो कि गेहूं का है, बहुत सारी चीज़ों का होता है, पर ऑयस्टर के लिए गेहूं को ही प्रेफरेंस दी गई है। और देखिए कितने अच्छे से ये बता रही हैं हमें, काफ़ी अच्छी टीचर थी, टीचर नहीं बहुत अच्छा बताती हैं और इन्होंने काफ़ी अच्छा अच्छा स्टार्टअप भी शुरू किया है। तो आप जाके इनके, मैं इनको टैग कर दूँगी, आप लोग इनके यूट्यूब चैनल पे जाके भी देख सकते हैं। और ये सब लोग सारे बच्चे इतने ईगरली देख रहे हैं, हम भी देखे थे और इसको कल्टीवेट करने में हेल्प भी किए थे, क्योंकि कुछ कुछ ही बच्चों ने हेल्प की थी, लेकिन मोस्ट ऑफ the पूरे क्लास।
पूरे क्लास ने भी काफ़ी हेल्प की थी। और ये देखिए यहाँ पे हम लोग इसको देख रहे हैं ये कैसा होता है क्या होता है। ये देखिए गेहूँ है, इस पर फंगस टाइप का आ गया है। एक्चुअली अभी हमने स्पॉन बनाना नहीं सिखाया गया है, वो भी सिखाया जाएगा। तो फिर यहाँ पे हम लोग बैग को यूज़ करें। ऐसे तो mushroom Cultivation के दो मेथड होते हैं, hanging method and rack method. तो हम लोग यहाँ पे रैक मेथड यूज़ कर रहे हैं और यहाँ पे हम लोग पॉली बैग बना रहे हैं और मैम बनाना सिखा रही हैं। मैं भी देखिए कितना मन लगा के तन मन धन से इस कार्य को कर रही हूँ। पहली बार मैं कोई प्रैक्टिकल इतने अच्छे से परफॉर्म कर रही हूँ, क्योंकि मुझे इसमें मेरा फ़ायदा दिख रहा है। क्योंकि मेरे भी घर की ओरिजिन अगर देखी जाए तो फार्मर फैमिली ही है हम लोग, और गांव वाला घर पे रूम वूम ऐसे खाली पड़ा ही है, तो उसमें हम लोग ये काम कर सकते हैं और काफ़ी प्रॉफिट कमा सकते हैं।
और इस काम में हमारे एचओडी सर और संजय मिश्रा सर और बघेल सर का काफ़ी योगदान रहा है, उनके बिना तो ये पॉसिबल ही नहीं हो पाता। और काफ़ी अच्छे तीन दिन की ट्रेनिंग थी और तीन दिन में हम लोगों ने काफ़ी कुछ सीखा, जिसमें सिर्फ पहले ही दिन प्रैक्टिकल नॉलेज दी गई थी, बाकी सारे दिन तो बस ओरली सब कुछ बताया गया था, थ्योरेटिकल जितनी भी चीज़ें होती हैं वो सब बताई गई थी। और हमें सर्टिफिकेशन भी इसका मिलेगा, तो ये कोई भी वेस्ट नहीं है जिन लोगों ने भी ये ट्रेनिंग की है और पेपर दिया है, इसका एक पेपर भी हुआ था, उसे सर्टिफिकेशन मिलेगा। और गाइस पेपर में बहुत ही अच्छे क्वेश्चन आए हुए थे, सारे नॉलेजेबल क्वेश्चन थे, मतलब उससे आपकी हेल्प होती। जितना भी mushroom Cultivation के लिए एक्सपेक्ट इंपॉर्टेंट थे उस उन सारे क्वेश्चंस का पेपर था और अच्छा था, सब सभी को देना चाहिए था। और पीछे श्री राम भैया को देखिए रबड़ बांट रहे हैं सबको, जैसा कि इस बैग में हम लोग रबड़ लगा के इसे टाइट कर रहे हैं और ये एयर टाइट होना चाहिए। मैं अभी हंस हंस के ये काम कर रही हूँ और ये वीडियो बना रही हैं बायोटेक वाली, और ये वीडियो उनके चैनल पे भी पड़ी हुई है, आप लोग जाके वहाँ पे देख सकते हैं। अगर जिसे यहाँ से कुछ नहीं समझ में आ रहा हो तो बायोटेक वाली पे जाके समझ सकते हैं। और बायोटेक वाली बहुत सारे क्वेश्चन आंसर, गेट के क्वेश्चन एक्सेट्रा अपने वीडियोस पे, अपने यूट्यूब वीडियोस में अपलोड करती हैं, तो आप लोग वहाँ ज़रूर जाके देखिए। मैं और निशा काफ़ी अच्छे तरीके से बैग बना रहे हैं, पीछे श्रुति भी है और काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो रही है इन लोगों की स्टूडेंट्स के थ्रू। और ये काफ़ी अच्छा था, बी टी टू भी इन्वॉल्व था पूरा पूरा, सब लोगों ने ध्यान से। और इस दिन हमें लास्ट में पार्टी भी मिली थी जितने बच्चे बचे थे, क्योंकि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट तो भाग गए थे, बहुत सारे लोगों का पेपर था वो देने गए थे, बट हम लोग यहाँ पे बचे हुए थे और काफ़ी मज़ा आ रहा था। और ये बैग बनाने के बाद हम लोग इसमें डाल रहे थे हमारा जो भी मटेरियल था, कंपोस्ट टाइप का जो बना था भूसे भूसे का। इसमें दो लेयर, दो मेथड होता है, एक होता है लेयर मेथड, दूसरा होता है मिक्सचर मेथड। तो इन्होंने स्टार्टिंग के कुछ दो तीन बैग लेयर मेथड से बनाए थे, बाकी सारे बैग्स जो थे वो मिक्सचर मेथड से बनाए थे। दोनों दोनों ही मेथड से मशरूम उगता है। और ये देखिए, ये रही बायोटेक वाली और इनकी लंबी चोटी। तो इनके लंबे बालों का राज अगर आप लोग को जानना हो तो प्लीज़ आप बायोटेक वाली के पास जाएँ, उनके चैनल पर कमेंट करें और जानें कि इनके बाल इतने लंबे कैसे हैं, इतने अच्छे कैसे हैं। और यहाँ पे देखिए हम लोग बैग्स बनाने की तैयारी कर रहे हैं, फिर भी यहाँ से वाटर रिमूव किया जा रहा है, जो कि यहाँ अब स्वीपर बन गई है सरगम। यहाँ पे स्वीपर्स चेंज होते रहते हैं, तो अब सरगम स्वीपर बन गई है। और यहाँ पे मिक्सचर मेथड से बैग्स को फिल किया जा रहा है, अच्छे से पहले मिलाया जा रहा है स्पॉन और भूसा सब कुछ एक साथ, ताकि जो हमारा मशरूम का कल्टीवेशन है वो अच्छी तरीके से हो। आप इसमें न्यूट्रिशन भी ऐड कर सकते हैं, लाइक कैल्शियम ऐड कर सकते हैं, या फिर जो भी आपको चाहिए हो इस भूसे में आप पहले से ऐड कर सकते हैं, तो वो प्रॉपर्टी हमारे मशरूम में आ जाएगी। तो हेल्दी है, काफ़ी प्रोटीनिशियस होता है, बहुत ही अच्छा होता है। वैसे आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मशरूम क्या है, और अगर आप लोग को आता हो तो ज़रूर बताइएगा। और मुझे देखिए कितने मैं कितने अच्छे से काम कर रही हूँ। एक्चुअली मैं काम करने की एक्टिंग कर रही हूँ, मैं कोई काम नहीं कर रही हूँ। किया तो था, लेकिन फ़िलहाल इस जगह पे मैं एक्टिंग ही कर रही हूँ, क्योंकि मैं कैसे मिला सकती हूँ जब मैंने कभी ये सब काम किया ही नहीं है। पर हाँ, ये इतना इजी प्रोसेस है कि एजुकेटेड अनएजुकेटेड कोई भी इसे कर सकता है, बस टेक्निक सीखने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे सबसे पहले ये लेयर बनाना सिखा रही हैं, तो ये लेयर मेथड है। इसमें हम लोग क्या करते हैं, पहले फाइव लेयर्स बनाते हैं। पहले हम लोग इसमें भूसे को एक, भूसे की एक लेयर बनाते हैं और साइड साइड में जो स्पॉन है उसे रखते हैं। फिर सेकेंड लेयर बनाते हैं, फिर थर्ड लेयर बनाते हैं, ऐसे ऐसे करके फाइव लेयर बना के उसके बाद से एयर टाइट कर देते हैं। उस रबर ऊपर रबड़ लगा देते हैं, उसे एयर टाइट कर देते हैं ताकि जो भी हो हमारे में एयर ना घुसे और फंगस एक्सेट्रा जो अननेसेसरी है वो ना जमे बैक्टीरिया। और ये बहुत ही, ये प्रोसेस बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है, तो इसके लिए कंटामिनेशन बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, वरना ये सारे बैग्स को ख़राब कर सकता है। और ज़रूरी भी है क्योंकि अगर किसी भी टाइप के बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो जाएगा तो हमारी इतनी मेहनत, जो भी पैसे लगे हैं सब कुछ बर्बाद हो जाएंगे। और हम लोग अभी इनिशियल स्टेट पे हैं, अगर हम लोग अभी से ही इस कंटामिनेशन रिमूविंग नहीं सीखेंगे तो फिर कैसे काम चलेगा। हमें अभी आगे बहुत कुछ सीखना है। तो सबसे पहले ये लेयर मेथड हो गया है लेयर, और पीछे जो मैम खड़ी हैं वो भी काफ़ी अच्छी हैं, ये बघेल सर की टीम की तरफ से ही आई हुई थी। इन इनका इयरिंग गाइस, ये तीन दिन की ट्रेनिंग में तीन टाइप की इयरिंग पहन के आई थी। इतनी अमेजिंग अमेजिंग इयरिंग्स थी इनकी कि सारे सभी बच्चों का इनकी इयरिंग्स पे दिल आ गया था। और इनका नेचर काफ़ी जॉली था, बट जब ये डांटती थी ना तो भी हंसी ही आती थी और मतलब अच्छी थी पूरा, इनका पूरी टीम काफ़ी अच्छी थी और बहुत ही हमें हेल्प की। और लोग होते तो डांट देते, जिस हिसाब से हम लोग इतनी मस्ती मजाक कर रहे थे, कोई ट्रेनिंग को स्टार्टिंग में सीरियस भी नहीं ले रहा था। और अब आई है ये मिक्सचर मेथड की बात, जिसमें हम लोग बस डायरेक्ट ऐसे मिला देते हैं, कहीं भी स्पॉन्ज छिड़क देते हैं, उसके बाद से बैग को भर देते हैं, लगातार भरना शुरू करते हैं। जैसे कि मैं भी भरूंगी अपना बैग, मैंने भी दो बैग बनाया है और उन दोनों बैगों पे अपना नाम भी लिखा हुआ है। यह है मिक्सिंग मेथड या फिर मिक्सचर मेथड, इसमें हम लोग एक साथ सब कुछ मिक्स कर देते हैं, बार बार लेयर बनाने का ये सब नहीं रहता। ये बिल्कुल टाइम कंज्यूमिंग नहीं है, लेयर मेथड थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है। देखिए हमारे एच ओ डी सर भी पूरा साथ दे रहे हैं और ये हमारे साथ पूरे टाइम थे, इतनी धूप में खड़े होके लैब्स में एक्सेट्रा हर जगह हमारे एच ओ डी सर जा रहे थे। बहुत ही हेल्पफुल है। अर्पित ने भी बहुत काम किया है, प्रज्वल ने भी। वैसे गाइस मैं बता दूं कि प्रज्वल, अर्पित, शिवांश, शिवोमैन दो बच्चे और हैं, उन लोगों ने साथ मिलके एक इंक्यूबेशन सेंटर के लिए अपना स्टार्टअप भी स्टार्ट करने की सोची है। फिर हम लोग का बैग्स यहाँ पे बन चुके हैं और ये हमारा mushroom Cultivation का एक रूम है जो हमें मिला हुआ है। ये देखिए अर्पित एंड अजय का बैग है जो कि मैं लेके जा रही हूँ उसको प्लेस करने। और हम लोग हर हफ्ते आएंगे, इसे चेक करेंगे, इसकी ग्रोथ देखेंगे कि मशरूम उग रहा है या नहीं उग रहा है। और इन बैग्स में हम लोगों ने चारों साइड इन्वर्टेड ट्रायंगल के तरह जैसा छेद किया हुआ है ताकि एरेशन भी प्रॉपर होती रहे और मॉइस्चर ह्यूमिडिटी प्रॉपर होनी चाहिए, टेम्परेचर 20 टू 26 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। और ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है 12 टू 16 डेज में थोड़ी थोड़ी। फिर आके हम लोग इसे चेक करेंगे और देखेंगे। तो फाइनली हमारा मशरूम उग के तैयार हो चुका है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो like share subscribe. Bye bye bye.